स्वागत है आपका Yojna gyan4u में और आज हम EPFO पेंशनर्स के बारे में बात करेंगे। अट्ठावन की बजाय अगर आप 60 साल होने पर पेंशन लेंगे तो आपको ज़्यादा पैसा मिलेगा। क्यों ज़्यादा पैसा मिलेगा, ऐसा कौन सा लॉजिक है जिसकी वजह से अट्ठावन की बजाय अगर आप 60 साल होने के बाद पेंशन लेना स्टार्ट करेंगे तो आपको ज़्यादा पेंशन मिलेगी। तो आइए जानते हैं डिटेल में जानकारी क्या है, लेकिन उससे पहले अगर आप हमारे इस चैनल को पहली बार देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, साथ में बेल आइकन की घंटी जरूर दबाएं ताकि आपको आने वाली वीडियोस की जानकारी तुरंत मिल सके। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें। तो बढ़ते हैं जानकारी की तरफ। कर्मचारी भविष्य निधि संगठन यानी कि EPFO अपने अंशधारकों को पेंशन उपलब्ध कराता है। किसी अंशधारक को कितनी पेंशन मिलेगी यह अंशधारक के अंशदान और उम्र पर निर्भर करता है। EPFO किसी अंशधारक के अट्ठावन साल उम्र पूरी कर लेने और 10 साल तक EPFO में अंशदान करने पर पेंशन देना शुरू कर देता है। लेकिन अगर कोई अंशधारक अट्ठावन साल की बजाय 60 साल की उम्र में EPFO से पेंशन लेता है तो उसे ज़्यादा पेंशन मिलती है। यदि आप अट्ठावन की बजाय 60 साल की उम्र में पेंशन लेना शुरू करेंगे तो आपको सामान्य पेंशन राशि के मुकाबले आठ फीसदी ज़्यादा पैसे पेंशन के रूप में मिलेंगे। EPFO की ओर से चलाई जाने वाली पेंशन स्कीम है। EPS हर महीने पीएफ खाते में कर्मचारी की बे-, बेसिक सैलरी प्लस डीए का बारह फीसदी जमा होता है। एम्प्लॉयर का योगदान भी इतना ही होता है। इसमें से आठ पॉइंट तैंतीस परसेंट राशि कर्मचारी के पेंशन फंड यानी कि ईपीएस फंड में जाती है और बाकी तीन पॉइंट सड़सठ परसेंट की राशि ही पीएफ खाते में आ जाती है। EPFO ने एक एक्स पोस्ट में पेंशन से संबंधित नियमों के बारे में बताया है। EPFO के नियम के मुताबिक कोई भी कर्मचारी जो EPFO में अपना कंट्रीब्यूशन करता है और उसकी नौकरी को 10 साल पूरे हो चुके हैं तो वो पेंशन पाने का अधिकारी हो जाता है। अगर नौकरी की कुल अवधि 10 साल से कम है तो पेंशन के लिए जमा रकम को बीच में कभी भी निकाला जा सकता है। जो कर्मचारी 10 साल या इससे ज़्यादा समय की नौकरी की अवधि पूरी कर चुके हैं उन्हें रिटायरमेंट के बाद यानी अट्ठावन की उम्र से EPFO की तरफ से पेंशन दी जाती है। क्यों दी जाती है ज़्यादा पेंशन, आइए जानते हैं। EPFO अंशधारकों को ज़्यादा अंशदान के लिए प्रोत्साहित करने को 60 साल की उम्र में ज़्यादा पेंशन लेने की सुविधा देता है। अंशधारक 60 साल की उम्र तक EPFO pension फंड में पैसा जमा करा सकते हैं। 50 साल की उम्र होने के बाद और 10 साल तक अंशदान करने के बाद भी EPFO सब्सक्राइबर पेंशन पा सकता है।
कम मिलेगी पेंशन। आइए जानते हैं कि कम किसको मिलती है और क्यों मिलती है। अगर आपकी 10 साल की नौकरी की अवधि पूरी हो चुकी है और आपकी उम्र 50 साल से अट्ठावन साल के बीच है तो आप अर्ली पेंशन के लिए क्लेम कर सकते हैं, लेकिन इसमें आपको पेंशन कम मिलती है। आप अट्ठावन साल की उम्र से जितने पहले पैसा निकालेंगे आपको हर साल के लिए चार फीसदी की दर से पेंशन घट कर मिलेगी। मान लीजिए कि वर्ष छप्पन वर्ष की आयु में मासिक पेंशन निकालता है तो उसे मूल पेंशन राशि का बानवे फीसदी ही मिलेगा। पचास साल से कम उम्र होने पर क्या होगा? अगर आपने दस साल की नौकरी पूरी कर ली है और आपकी उम्र पचास साल से भी कम है तो आप पेंशन के लिए क्लेम नहीं कर सकते। ऐसे में नौकरी छोड़ने के बाद आपको केवल ईपीएफ में जमा किया हुआ फंड ही मिलेगा। पेंशन अट्ठावन साल की उम्र से ही मिलेगी। आशा करते हैं कि ये जानकारी आपके लिए यूज़फुल होगी और आपको बहुत कुछ इससे सीखने को मिला होगा। और ऐसी जानकारी के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक और शेयर करें। अगर आपके मन में कोई सवाल है या सुझाव है तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर पूछें। तब तक के लिए धन्यवाद।